Welcome back to my channel. I hope you all are doing well. टेक्च्चर बहुत अच्छा tastes झाल को किसीत को अधो कि भी चुन दे सकतें करें बहुत लाइट करने है कम लुशा इन अजो उर्ण होता चाहा है लिग्व करने तो आइझेग। अग्र। अज़्छा कई। साथ शक्ता लें फिल्डा मेठे, सोग्छा है लेकिन लेकिन अगर हमें कुछ अच्छा क्रिएट करना है तो थोड़ी बहुत महनत और थोड़ी बहुत खर्चे तो करने ही पड़ते हैं तो यहां पर कलर इसका यूज होगा बहुत जादा क्योंकि बहुत जाद सोखेगा पर जो टेक्श्चर आएगा ना वह माइंड ब्लोइंग आपको देख के लगेगा हां यार कुछ तो बनाया है मैंने और बहुत इजी है कोई भी बना सकता है बस कलर को लेना है इसको टैप टाप करने आपको कुद ही परता चल चाहिए कब टेक्श अच्छा रहा है कब खराब और इन्होंने नीचे डार्क कर रहा है उपर लाइट करते हैं तो इन्हों लिए आप दूसरी बाटल उस पर बेस दे रहे हैं वाइट कलर का इस पर अलग टाइप का कुस डिजाइन फ्लावर वाला फ्लॉरी डिजाइन क्रेट करना चाहते हैं कुस डिफरेंट तरीके का और आप अपना डिजाइन पहले से सोच लो कि आपको कि करना है किस तरह उस तरह से आप लेके कलर अपने आओ और इसी रहता है फिर हम उसके बाद कंफ्यूज नहीं होते कि हमें क्या बनाना है इनको पता था इन्होंने अपने लिए पहले से ले लिया था कि क्या क्या बनाना है किस कलर का यूज करना है तो यहां पर वाइट और स्पॉंज की मदद से यह पिंक कलर का यूज कर रहे हैं और बोटल पे लगा रहे हैं आप देख सकते हैं कि तब प्यारा लग रहे है यह वाइट और पिंक का कॉंबिनेशन और यहां पे इस पे बोटल पे फ्लावर बनाएंगे आप इसको सूखने के लिए रख देंगे यह सूख चुक है तो अब देखे फ्लावर बनाने का सबसे इजी तरीका क्या है उंगली पे अपने जो है आपको कलर जो भी यूज करने आप उसको लगाए और लगाने के बाद अपने उंगली से फ्लावर की तरह डिजाइन बनाते चाहिए और अगर आपको कॉंट्रस्ट कर और उपर का जो है ना यह सोचे थे वह लगे यूनिवर्स की तरह तारे तारे हो मतलब ब्रह्मान जासा कुस नजर आए तो वाइट कलर से स्प्रे किया और देखे कि तब प्यारा लग रहा है यह ऐसा लग रहा है ब्लू पिक्दम वाइट वाइट सा लग साही निखर रहा अलग साही चमक रहा है बिल्कुल अगर आपकी अच्छी है तो आप तरिशूल और शिवजी की कर सकते हो ड्रॉ करके और अगर नहीं है तो आप प्रिंट आउट निकाल सकते हो और प्रिंट आउट निकालने के बाद उसको पेस्ट कर दो पेस्ट करने के बाद आप उपर से चाहो वो टेक्ट्चर दे सकते हो स्पॉंज की मदद से जिस भी कलर से चाहो यह वाइट से दे रहे हैं ताकि अंदर जो है ब्लू निकल खिया है उपर उपर साइड साइड में बिल्कुल वाइड वाइड चम क्या आप देखना अभी हटाएंगे तो कितना अच्छा लगे इसे ना आपका जो है डिजाइन वो जादा उभर के आएगा रैड कलर जो है जादा उभर के आता है तो है अगर रैट से आप करोगे तो डिजाइन बहुत दिखेगा अच्छे तरीके से तो आप देख सकते हो किता प्यारा लग रहा है यह एक सिंपल सी बॉटल थी है कोई यह चीज़े बाहर मिलते भी हैं जो आपको खरीदनी बढ़ेंगी तो यह थोड़ी महंगी मिलेंगी 200-300 की बनी बनाई पर आप खुद से घर में क्रिएट कर सकते हैं सब चीज़े बॉटल आर्ट आजकल बहुत फैशन में क्योंकि सब के घर में बहुत बॉटल से होती है अब यहां पे लिख रहे हैं महादेव टकलर से और आप जाहो तो आप किसी भी तरीके से लिख सकते हो जैसे इनने लिखा है वैसे है, या बटल कितनी जादा प्यारी लगे तक्नी जप्ञारी है देखने में आपसे बड़ी बात कि इससे बनाना बहुत टुफ नहीं है आपको लगे रहना है बस आपको थोड़ा सा टेक्निक यूज करने है बॉटल पे कि स्प्रे बेंटिंग कर दिया स्पॉंजी उसका लिया और आपकी बॉटल तयार हो जाएगी जिसकी ड्राइंग बिल्कुल एवरेज है न वह भी बॉटल को बहुत इसली बना सकता है बस थोड़ा यह है कि आपको पता होना चाहिए आपको कैसे कलर सी करने कैसे कॉंट्रास्ट करने आप देखिए बॉटल क इतना जादा उभर किया है कितना जादा अच्छा लग रहे तो अब तो आप लोगों ने सीखी लिया होगा कि बॉटल कैसे बन जाएगी आप इस पे कुछ भी डॉटल कर सकते हो आप इस पे राध्यकृष्ण कर सकते हो कुछ भी स्प्रेइबंटिंग की मदद से और उसका इसको बारीकी से मतलब हाइलाइट भी कर रहे हैं जो अंदर फ्लॉवर और उभर कर आए और ज्यादा खुब सुत लगे आप अपने पसंद से जो कलर आपको पसंद है वो कलर आप यूज कर सकते हो चाहे आपको आप फ्लॉवर किसी से बना आपका बेस को यह और कलर का हो तोटली आपके उपर डिपेंडनेंस जरूर नहीं है कि हाड और फास रूल है कि आप यही उस करो पर अपना ड्राइंग पहले से सिलेक्ट कर लो और उस तरह से अपने बॉटल को एक नया रूप एक नया रंग दे दो और बॉटल सजाने के लिए बिलकुल तयार है दोनों बॉटल एक तो बिलकुल फ्लॉवस बन चुका है जिसमें मैं कुछ फ्लॉवर डालके भी रख दूंगी तो बहुत खुबसूरत लगेगा और दूसरे हमारे शिवजी जो की खुद में बहुत जादा अच्छा लग रहा है यह बॉटल तो गाइस आपको बॉटल आठ पसं झालोंड़।